नमस्कार, जय हो माँ अन्नपूर्णा की। तो फ्रेंड्स, आज जो है ना, ये देखिए हम आपके लिए लेके आए हैं आलू और परवल की सब्ज़ी कुकर में। वो भी बिल्कुल भी आलू और परवल आपका गलेगा नहीं, बहुत ही टेस्टी बनेगी, एकदम नए स्वाद और नए टेस्ट के साथ और नए तड़के के साथ। तो वीडियो में बराबर बने रहिए और चलिए फिर हम बनाते हैं। तो देखिए जिसके लिए जो हमने लिया हुआ है वो है एक एक गांठ पूरी हमने लहसुन अच्छे से धुल करके हमने ले ली हुई है छील करके, और साथ ही ये थोड़ी सी धनिया की पत्ती साबुत इसी तरह से हमें लेना है। साथ ही ये देखिए हमने जो परवल लिया हुआ है ये 500 ग्राम परवल है, चार उबला हुआ आलू है, दो टमाटर और दो प्याज। इन्हीं से आज हमें अपनी ये एकदम टेस्टी डिलीशियस सी रेसिपी आज हम सब्जी हम बनाएंगे। ये जो परवल हमने लिया हुआ है ये देखिए इस तरह से हमने इसे पहले से ही छील लिया है। ये चक्कू की हेल्प से आप छीलिए, इसको छिलनी से नहीं छीलना तो इसका जो मोटा मोटा जो छिलका होता है ना ये ऊपर का वो निकल जाता है, नहीं तो ये बहुत ना हार्ड सा लगता है खाने में। और साथ ही ये उबले हुए आलू हैं और ये दो टमाटर और दो प्याज। जो परवल लीजिएगा मीडियम साइज़ का परवल लीजिएगा, गोल शेप में रहता है वो परवल जो है ना ज़्यादा अच्छा रहता है। उसमें क्या होता है ना कि बीज जो होते हैं वो कम निकलते हैं। और इस तरह से हमें सारे ही परवल को छील लेना है बहुत ही अच्छे से, और आगे और पीछे से इस तरह से इनके जो है ना डंठल को काट करके, और ये देखिए एक परवल के हमें चार पीस कर लीजिए। आप अपने हिसाब से इसके दो या चार, लंबा चाहे लंबा काटे या जैसे हम काट रहे हैं आप उस तरह से कट करना चाहें तो आप उस तरह से परवल को कट कर लीजिए। पर हाँ, छीलिएगा ज़रूर, उसको चाकू से छीलिएगा, छीलनी से नहीं। हल्का सा एक लेयर निकलनी है परवल की स्किन की, ठीक है। उसके बाद अब फ्रेंड्स हम क्या करेंगे कि इसमें जो है ना कढ़ाई में हमें ये देखिए हमने इसमें दो चम्मच बड़े चम्मच हमने तेल डाला। बहुत ज़्यादा ऑयल का आपको यूज नहीं करना है। और उसमें जो हमारे परवल हैं उनको आप जैसे ही तेल गर्म हो जाए आप परवल डाल दीजिए। परवल डाल करके गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है। और ये देखिए परवल में कलर आ गया है बहुत ही अच्छा सा। इस तरह से हमें परवल को अच्छे से भून लेना है। जैसे ही परवल हमारे इस कलर के आ जाते हैं तो अब हम क्या करेंगे कि आलू जो उबले हुए आलू हैं उनके भी हमने चार पीस कर लिए हुए थे और उन आलू को भी हम परवल के साथ डाल देंगे। एक साथ मत डालिएगा, नहीं तो उबला हुआ आलू है वो नीचे से कढ़ाई में चिपकने लगता है और परवल भी सही से हमारे नहीं भून पाते हैं। तो पहले परवल को आधा भून ले, उसके बाद ही आलू डालें। फिर इसमें वन फोर्थ टेबल स्पून जो है चौथाई चम्मच नमक डाल दें और चौथाई चम्मच ही हल्दी पाउडर डाल करके दोनों ही चीज़ों को हमें अच्छे से भून लेना है। इससे क्या होगा, जो हल्दी पाउडर हमने इस टाइम पे डाला है ना तो इससे कलर बहुत अच्छा आ जाएगा इसका, और नमक डालने से इन पे जो है ना नमक आ जाएगा तो खाने में भी इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा रहेगा। अभी हमने कम ही नमक और हल्दी डाला है, बाद में हम आगे सब्जी में मसाले में भी यूज करेंगे तो उस वहाँ पर हम उसी हिसाब से हम डाल लेंगे।
ये देखिए दोनों ही चीज़ें बहुत अच्छे से भुन गई हैं, बहुत ही क्रिस्पी हो गई हैं, सौंधापन हमारी सब्ज़ी में आ गया। तो इसी तरह से हमें भून लेना। और देखिए परवल भी भूनते भूनते ना लगभग 80 परसेंट हमारा परवल कुक हो गया है और आलू तो हमारा पहले से ही बॉयल था तो वो बाहर बहुत ही अच्छी सी क्रिस्पी लेयर हो गई है और पर, परवल भी हमारा भुन गया है। तो अब हमें क्या करना है, गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिए और इस तरह से अभी इसको हम कढ़ाई में ही फैला देते हैं जिससे ये थोड़ा सा ठंडा होगा। और अब चलते हैं आगे वाली प्रोसेस की तरफ। तो फिर से हम दो चम्मच ही इसमें तेल डालेंगे, बहुत ज़्यादा तेल का आपको सब्जी में यूज नहीं करना है। कुकर लीजिए, दो चम्मच तेल डालिए और जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो उसमें हमें डालने हैं कुछ खड़े गरम मसाले, जिसमें देखिए दो तेज पत्ता ली और चार पांच लौंग ली है जिनको हाथों से ही क्रश कर लिया। एक ये स्टार वाला जो फूल आता है गरम वो ले लिया है, एक बड़ी इलायची ली है। इन सभी को ना हमने अच्छे से पहले कूट लिया है जिससे कि अंदर तक ना जब हम इनको भूनेंगे तो इनका फ्लेवर अंदर से ऑयल में बाहर या सब्जी में निकल करके अच्छे से आ जाए पूरे में ही। और साथ ही देखिए इसमें हमने जो है ना जीरे का तड़का नहीं लगाना, इसमें हमने लगाया हुआ है मेथी का तड़का। वन फोर टेबल स्पून मेथी डालिएगा और आप एक बार मेथी से तड़का लगा करके ये वाली सब्जी बनाइए, आपको बहुत ही डिफरेंट टेस्ट लगेगा और बहुत अच्छी लगेगी, क्योंकि हमेशा हमारा क्या होता है कि हम जीरे का ही तड़का लगाते हैं। तो एक बार आप मेथी का तड़का लगा करके सब्जी ज़रूर बनाइए ये वाली। और साथ ही हम लाल मिर्च जो है ना बाद में डालेंगे, अगर पहले डाल देते हैं तो सब्जी के कलर को भी वो काला कर देता है। और जितनी भी हमने साबुत लहसुन छीली हुई थी, लहसुन को भी हम अभी इसमें डाल देते हैं। सारी ही चीज़ों को हमें अच्छे से भून लेना है। तो इसमें हमने दो लाल मिर्ची और दो हरी मिर्ची का यूज किया है। और जैसे ही हमारे ये गोल्डन कलर में लहसुन हो जाती है तो कटी हुई जो दो प्याज थी उनको हमने देखिए रफली स्लाइस स्लाइस कट किया हुआ। बहुत आपको छोटा छोटा या महीन महीन कट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बिना मिक्सी जार में पीसे हुए हम मिक्सी की तरह मसाला आगे हम इसका तैयार करेंगे। तो ये देखिए जैसे ही फ्रेंड्स प्याज का भी ब्राउन कलर आ जाए ना, इसी टाइम पर आपको जो है ना क्या करना है कि इसमें अब आपको आधा इंच अदरक है जिसको हमने कद्दूकस कर लिया है, आप उसको भी डाल दीजिए। अदरक को पहले मत डालिएगा, नहीं तो उसकी खुशबू भी चली जाती है और वो कुकर की तली में क्या होता है कि चिपकने भी लगता है। साथ ही अब इसमें वन फोर टेबल स्पून लीजिए हींग। हींग अब डाल दी डालिएगा, नहीं तो हींग अगर हम पहले से डाल देते तो हींग का फ्लेवर चला जाता है। और हींग के डालते ही जो दो टमाटर थे हमने इनको भी देखिए रफली मोटा मोटा काट लिया है, इनको भी अब इस टाइम पे हम डाल देंगे। सारी ही चीज़ों को आपको जो है ना रफली कट करना, किसी को महीन नहीं काटना है, ना ही मिक्सी चलाने की ज़रूरत है। और अब हम डाल देंगे इसमें अपने मसाले, जिसमें हमने दो चम्मच भर करके धनिया पाउडर डाल दीजिए, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दीजिए और साथ ही इसमें हमने एक चम्मच भर के कश्मीरी लाल मिर्च डाला है। आप चाहो तो यहाँ पे लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, पर हमने यहाँ पे दो हरी मिर्ची और दो साबुत लाल मिर्ची पहले से ही यूज कर ली है, तो सब्ज़ी बहुत तीखी हो जाएगी। तो जितना आपको कश्मीरी लाल मिर्च डालने से क्या होता है, तीखापन उतना नहीं आता है और जो सब्ज़ी का जो कलर आता है ना वो बहुत ही अच्छी सी उसकी रंगत आ जाती है हमारी सब्ज़ी की। तो अब हम देखिए हमने मसाले भी भून लिए हैं, सारी ही चीज़ें हमारी भुन गई हैं। तो अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा नमक, आधा चम्मच के करीब हमने इसमें नमक डाला है। नमक ध्यान से डालिएगा दोस्तों, क्योंकि नमक जो है ना हमने आलू और परवल को भूनते टाइम भी हमने थोड़ा सा नमक उसमें यूज किया था। अब ये जो हमारी धनिया की पत्ती है, ये धनिया की पत्ती इसी तरह से आप डाल दीजिए, इसको भी आपको काटने पीटने की ज़रूरत नहीं है धनिया की पत्ती को। ये धनिया की पत्ती जो मैंने जो है ना अपने गमले में लगाई हुई थी, मैंने वहीं से तोड़ी है, तो बहुत ही अच्छी इसकी देसी वाली खुशबू है। और अब हमें क्या करना है, इसमें हमें आधा गिलास पानी लेना है। आधे गिलास से बिल्कुल भी ज़्यादा पानी मत लीजिएगा, आधे गिलास छोटी गिलास में तो लगभग सौ एम एल के करीब हमने इसमें पानी लिया है। और अब हम सारे मसालों को इसमें जो है ना पानी के साथ मिक्स कर देंगे। और हमारे अब हमें क्या करना है कि कुकर के ढक्कन को आप कर दीजिए बंद, और बंद करके आप जो है ना मीडियम फ्लेम पे रख दीजिए गैस को, और इसमें आप ना बस दो सीटी लगा दीजिए। इसमें आराम से आपको दो सीटी लग जाने दीजिए और फिर हम देखते हैं अंदर के मसालों का हाल। बहुत ही अच्छे से मसाले जो है ना हमारे, देखिए दो सीटी आ गई है और अब हम मसालों का हाल देख लेते हैं कि क्या है, क्योंकि हमने सारे ही मोटे मोटे मसाले इसमें डाले हुए थे। ये देखिए मसाले हमारे जो है ना लहसुन, प्याज, सारी ही चीज़ें इसमें अच्छे से हमारी गल गई हैं दो सीटियों के साथ ही। अब एक लीजिए चम्मच इस तरह का और गैस की फ्लेम को ऑन रखिए और साथ ही इस तरह से आप इसको गोल गोल चलाते रहिए तो इसके सारे ही मसाले हमारे बहुत ही अच्छे से पिस जाएंगे। बिना मिक्सी चलाए, बिना छोटा छोटा काटे देखिए मसाला को हमने कैसे एकदम दरदरा वाले टेक्सचर के साथ मसाला आया है। जैसे कि पहले लोग सिलबट्टे में मसाला पीसते थे, उस मसाले के टेक्सचर के साथ, उसी स्वाद के साथ आज हम बनाएंगे आलू और परवल की एक अच्छी सी सब्जी। तो फ्रेंड्स एक बार इस तरह से ट्राई करके देखिए, बहुत कम मेहनत में अगर आपको सिलबट्टे की स्वाद की और एक टेस्टी सी सब्जी मिल रही है, एक अलग ही स्वाद के साथ डिलीशियस सी सब्जी, तो ट्राई करना तो बनता है। तो ये देखिए गैस की फ्लेम को जला रखा है हमने और हमने इस तरह से चम्मच से उल्टा चम्मच करके मसाले को हम इस तरह से घोटते गए हैं तो हमारा मसाला कितने अच्छे से बन के तैयार हो गया। इसकी सारी ही मसाला जो है ना अच्छे से इसकी हो गई है धुनाई और ये अच्छे से बन करके हो गया है तैयार। अब हमें क्या करना है, सारे मसाले तो हम पहले ही डाल चुके, तो आधा चम्मच इसमें हम डाल देंगे गरम मसाला और इस गरम मसाला को भी हमें सब्जी में कर देना है अच्छे से मिक्स। हमारी सब्जी लगभग इस टाइम पे सेवेंटी परसेंट तैयार हो गई है। अब हमें क्या करना है कि जो हमने ये फ्राई किए हुए अपने आलू और परवल रखे थे, इसको भी हमें कुकर में डाल दीजिए।
इनको भी सारे ही मसालों के साथ हमें अच्छे से उबाल देना है। जो हम इस तरह से बात, आप चाहें ना तो इसको कुकर में भी हम आलू और परवल को हम कढ़ाई में ना फ्राई करके कुकर में ही फ्राई कर सकते थे, पर इससे क्या होता है हमारा टाइम बच जाता है। कैसे हमने क्या किया, एक साइड में कढ़ाई रखी, उसमें हमने आलू और परवल को फ्राई किया, तब तक इधर हमने एक साइड कुकर रख दिया चूल्हे पे और उसमें हमने मसाले पका लिए। तो क्या होता है कि जो हमारा टाइम होता है कुक करने का, वो हमारा टाइम बच जाता है। नहीं तो आप एक ही बर्तन में भी सारा ही काम कर सकते थे। देखिए मसाले के साथ आलू परवल में भी कितना अच्छा सा लग रहा है देखने में ही। और अब क्या करना है, हम बना रहे हैं तरी वाली सब्ज़ी। तो हमने इसमें डाल दिया है दो गिलास भर करके पानी। आपको जितनी सब्ज़ी गाढ़ी, ज़्यादा थिक या पतली जैसी भी आपको चाहिए, आप पानी की मात्रा उस हिसाब से कर सकते हैं। देखिए हम सब्ज़ी कुकर में बना रहे हैं तो पानी हमारा कुकर में ज़्यादा जलता नहीं है। कढ़ाई में अगर बनाते हैं तो पानी जो है ना जल जाता है और थोड़ा सा कम हो जाता है। तो कुकर में जैसे अगर हमने इतना पानी डाला तो हमारी जो सब्ज़ी लास्ट में तैयार होगी वो तरी वाली इतने ही पानी के साथ हमारी सब्ज़ी तैयार होती है, लगभग थोड़ा बहुत उन्नीस बीस होने के बाद। और ये देखिए हमने पानी अपने हिसाब से उसमें डाल लिया, लगभग इसमें मैंने डाला हुआ है डेढ़ गिलास पानी। कुकर के ढक्कन को बंद कर दीजिए और इसमें लगाना है हमें एक सीटी। एक सीटी से ज़्यादा मत लगाइएगा, ध्यान से एक सीटी आप लगाइए। ये देखिए एक सीटी लग गई और हम आपको खोल के सब्जी का टेक्सचर दिखाते हैं। अब फ्रेंड्स आपको लग रहा होगा सब्जी हमारी बनके तैयार हो गई, पर नहीं, वीडियो पूरा देखिएगा। अभी भी इसमें एक बहुत ही ख़ास चीज़ सब्जी में डालने को बची हुई है, जिसके बिना अभी भी हमारी सब्जी है अधूरी। और वो सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालते ही देखिएगा हमारी सब्जी बन जाएगी एकदम बहुत ही टेस्टी सी सब्जी। तो अभी भी आप वीडियो में बने रहिए, वीडियो को छोड़िएगा नहीं, क्योंकि अभी भी आपको वो देखना है वो हमारी जादुई चीज़ क्या है जो हम इस सब्जी में डालेंगे और टेस्ट को चार चाँद लगाएँगे। तो वो है हमारा देखिए नींबू। ये है, जी हाँ, एक हमने लिया हुआ है नींबू। नींबू के सीड्स हमने निकाल दिए हैं और इस नींबू को हमें सब्जी में अच्छे से निचोड़ देना है। इस तरह से पूरा एक नींबू निचोड़ दीजिए, बिल्कुल भी सब्जी आपकी खट्टी नहीं लगेगी, बहुत ही टेस्टी सब्जी बन करके होगी तैयार। आप एक बार मेरे बोलने से ये एक बार ट्राई करिए फ्रेंड्स, एक बार इस तरह से सब्जी बनाइए, मेथी का तड़का, नींबू और इस तरह से मसालों की प्रिपरेशन, और देखिए क्या सब्जी स्वादिष्ट लाजवाब बनती है। नींबू डालने के बाद दो मिनट कुकर को ढक दीजिए, जिससे सारा फ्लेवर सब्जी के एक एक दाने में समा जाए। और देखिए सब्जी बनके हो गई है तैयार। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ Comment करें, Like करें और नए हैं तो शेयर एंड Subscribe.